गुद मॉर्निंग फ्रेंज, सीजी जॉब एजूकेशन में आप सभी का स्वागत है, नए साथी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे सीजी टेट दोहजार चोबिस का माडल उत्तर कब तक आएगा? बहुत सारे साथी हमें कॉमेंट के माध्यम से, हमारे वाट्सअप नंबर के माध्यम से, टेलीग्राम के माध्यम से भी प्रश्न पूछ रहे हैं तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से आज मॉडल उत्तर की एक संभाविक तारीक की बात करूँगा साथी नए हैं चैलन को सब्सक्राइब करेंगे भई, एक चीज मैं पहले और बता दो सिजी टेट का पेपर हो गया है, जादा अब उस पर ध्यान देने के बजाए आप सिक्षक भरती कैसे लाया जाए, इस पर विसे ध्यान दीजिए साथियो 33,000 पदों पर शिक्षक भरती कैसे आएगी, हमें क्या रननिती अपनानी है, क्या करनी है कि प्रदेश में 33,000 पदों पर शिक्षक भरती आजाए, इसके लिए ग्यापन निवेदन की प्रक्रिया चल रही है, आप भिसा भागिता निभाए तो आईए बात करें, CGTate 2024 का माडल उत्तर कब तक आएगा सबसे पहले दो परिक्षाओं के माडल उत्तर पर एक नजर डाली है देखिए, प्री BAB8, प्री BSC B8 का जो पेपर है, 9 जुन को हुआ था और माडल उत्तर 28 जुन को आया है यह प्री BAB8, BSC B8 है, इसके अलावा मैं बात करूँ, प्री MCA की, प्री MCA की परिक्षा 13 जुन को हुआ है और 1 जुलाई को इसका माडल उत्तर जारी हुआ है मैं इनका जो जानकारी है, मैं आपको इसलिए बता रहा हूं साथियों तो देखिए, अभी हमने देखा है, प्री BSC B8, BAB8 जिसका परिक्षा 9 जुन को हुआ था और माडल उत्तर 28 जुन को आया अर्थात, इनका जो माडल उत्तर आने में कितना समय लगा? 18 दिन का समय लगा कितने दिन का समय लगा मेरे दोस्तों? प्री BSC B8, BAB8 का माडल उत्तर आने में 18 दिन का समय लगा ठीक, इसी तरह अगर मैं MCA की बात करूँ प्री MCA का परिक्षा जो है 13 जुन को हुआ था और इनका जो माडल उत्तर है 1 जुलाई को आया इनको भी जब हम काउंट करते हैं तो 13 दुनी 26 और 34 13, 13, 4, 17 और 1 तरिक को आया है मतलब 18 दिन में अर्थात प्री MCA का भी माडल उत्तर 18 दिन में आया है तो इससे आप यही अंदाजा लगा सकते हैं कि जितने भी प्रतियोगी परिक्षाएं अभी वर्तमान में CG व्यापम के द्वारा चल रहा है उनका माडल उत्तर 18 से 20 दिन के अंदर आ रहा है हम यही मान के चल सकते हैं कि CGTate 2024 का जो माडल उत्तर है वह भी आपका पलचा होने के 17 से 20 दिन के अंदर आएगा क्योंकि दूसरे एक्जाम की मैंने अभी बात किया है ग्डव वित प्रूप देखा 17 से 20 दिन के अंदर उनका भी माडल उत्तर आया है तो आप यह इस बात को अंदाजा लगा सकते हैं कि CGTate 2024 का भी माडल उत्तर 17 से 20 दिन के अंदर आ जाएगा अर्थात CGTate का जो पेपर है आप जान रहे हैं 23 जून को CGTate का पेपर हुआ है जून में 7 दिन निकल गया आज 4 तारीक की स्थिती में मैं वीडियो बना रहा हूँ 7, 4, 11 और 4 में आप 6 जोरोगत 11, 6, 17 अर्थात 10 तो आप मान सकते हो साथियो 10 जुलाई से 15 जुलाई के बीच में अर्थात 10 तारीक से 15 तारीक के बीच में आपका CGTate 2024 का माडल उत्तर आने की जो संभावना है 90 प्रतिसत है देखिए पहले भी आ सकता है लेकिन जिस तरह से हमने दूसरे एक्जाम्स के माडल आंसर की बात की उनसे तो यही लगता है कि इनका जो माडल उत्तर है 10 तारीक से 15 तारीक के बीच में हो सकता है अर्थात आप इतना मान के चलिए अगला सब्ता CGTate का हो सकता है CGTate माडल आंसर का अगला सब्ता हो सकता है 10 तारीक से 15 तारीक के बीच का जो समय है आने की असिमित संभावना नजर आ रही है I hope आपको माडल उत्तर से संभन्धित एक संभावना मिल गई होंगी मैं इस वीडियो के माध्यम से यही कहूंगा लगातार मैं बोलता भी आ रहा हूँ B.A.D.A. संगठन का साथ दीजिए चाहे वो कुछ भी कहते हैं सिक्षक भरती के तारतम्य में उनका आप कदम से कदम मिला कर साथ दीजिए साथियों तभी प्रदेश में 33,000 पदों पर शिक्षकों की भरती आएगी अगर ऐसा आपने नहीं किया तो सिर्फ आप टेट पर टेट खेलते रह जाओगे सी टेट, सी जी टेट, सी जी टेट यही नहीं करना हमें नवकरी भी चाहिए और नवकरी के लिए आपको प्रयास करना होगा मिलकर प्रयास करना होगा फिर आल इस वीडियो में इतना ही साथ ही नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे जहीं